हलो फ्रेंज नमस्ते प्रतिभापी रश्ववी में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं पालक पकोडे जो खाने में क्रिस्पी और स्वादिश लगते हैं तो चलिए बनाते हैं पालक पकोडे पालक पकोडे बनाने के लिए हमने लिया है पालक के पत्ते, हल्दी, सपेती, नमक, अजवाई, लाल मिर्श पाउडर, तेल और एक पतोरी बेशन लिया है सबसे पहले हम थोड़ा तेल गरम कर लेते हैं अब प्रेशन में एक छोटा चम्माज लाल मिर्श पाउडर, आदा चम्माज हल्दी, अजवाईन, सपेती, सवादा नुसार नमक डाल कर इसको अच्छे से मिला लेते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर अच्छे से मिला लेंगे, इसको ज्यादा पतला ना करें अब इसमें थोड़ा गरम किया हुआ तेल डाल देंगे अब कड़ाई में तेल डाल देते हैं अब हमें पालप के पत्ते को बेशन के मिश्रन में अच्छे से दुबा कर तल लेना है अब कर देते हैं पालक पकोड़े बनकर तयार हो चुके हैं आप भी ये रेसिपी जरूर ट्राइए करें अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद